Hello hey everyone, welcome to my channel all about hair. कैसे हैं आप सभी? चलिए आज अपनी इस वीडियो में आपको इतने hair पर एकदम short hair cut सिखाती हूँ। ये देखिए इस टाइप का, क्या आप सीखना चाहते हैं? चलिए टाइम वेस्ट ना करते हुए चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ और सीखेंगे इतना प्यारा सा hair cut. ये है मेरी रियल क्लाइंट जिनका हमने ईयर लॉबिंग किया था, यानी कान का छेद बंद किया था हमने इनका, और बहुत अच्छे रिजल्ट भी आए थे। वो वीडियो आपने नहीं देखा हो तो देख लीजिएगा। cutting शीट लगा लेंगे, बालों को अच्छे से गीला कर लेंगे और उसके बाद जितनी भी लेंथ इनको निकलवानी है आप उतना कट कर देंगे, यानी जीरो डिग्री पे। तो मेरे क्लाइंट को hair इतने शॉर्ट चाहिए थे, बहुत बोर हो गई थी इतने लॉन्ग रख के। इन्होंने कहा सिर्फ इतने रखेगा कि किसी भी ड्रेस पे ओपन हो जाए। तो यहाँ पर हमने इनका जीरो डिग्री पे कट किया। अब हम 45 डिग्री पे करेंगे इनका कट। और ये वीडियो मैंने पहले भी शेयर किया हुआ है अपने चैनल naturencebeautyworld पे। बहुत ही प्यारा लुक आता है और एक ही बार में आपको इतना प्यारा सा कट मिल जाता है और स्टेप भी बहुत अच्छे आते हैं। यहाँ पर इस तरीके से करेंगे और अगर आप और ऊपर की तरफ जाएंगे तो वो हमारा 90 डिग्री होगा, बट मैं ये 45 डिग्री पे कर रही हूँ। ये देखिएगा, एक एक सेक्शन लेंगे और इसके बराबर कट करते जाएंगे, यानी गाइडलाइन आपको बना के ही चलनी है। जैसे कि मैंने अभी कट किया था उसी के में से थोड़े बाल लिए हैं और इनमें मिक्स कर लिया है, तो आपको भी बिल्कुल उसी तरीके से चलना है और उसी से आपके बालों को एक गाइडलाइन मिल जाती है। बाल छोटे बड़े नहीं होते हैं, आपके स्टेप प्रॉपर आते हैं। तो ये hair cut बहुत ईजी ईजी होते हैं जो मैं आपको बताती हूँ। और अगर आपका क्लाइंट चाहता है कि स्टेप वाला लुक मिल जाए तो आप देखिएगा मैं ये वाला कट इस तरीके से कर रही हूँ, फिर भी आपको प्रॉपर स्टेप दिखाई देंगे। इसमें एक एक करके सेक्शन को लेते जाएंगे और कट करते जाएंगे। बहुत ही सिंपल ट्रिक है, बहुत इजी है और काटने में भी आसानी रहेगी आपको। अगर वहाँ पर मैंने जहाँ यू कट दिया था वहाँ स्ट्रेट दे सकते हैं, वी दे सकते हैं, बट ज़्यादा अच्छा रहता है यू कट इतने short hair में। वी या स्ट्रेट का कोई स्ट्रेट दे सकते हो, बट वी का कोई मतलब नहीं बनता। ये देखिए फ्रंट से बैक तक हमारे एक साइड के हो चुके हैं। अब हम दूसरी तरफ आएंगे। दूसरी तरफ आकर हमने वही सेंटर वाला पार्ट उठाना है और उसके साथ मिक्स करते हुए हमें बाल लेने हैं, फिर इनको इस तरीके से कट कर देना है। आपकी गाइडलाइन एकदम प्रॉपर होगी तो आपके hair cut में कोई भी कंफ्यूजन नहीं होगा और आपको स्टेप भी बड़े छोटे नज़र नहीं आएंगे। इसमें आपको फैदर जैसा लुक मिलता है क्योंकि हम इसको इस एंगल में कट कर रहे हैं। जब स्टेप में करते हैं तो हमारी फिंगर बिल्कुल लेटी हुई होती है, उस तरीके से होता है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं किस तरीके से मैं कट करती जा रही हूँ। और यहाँ पर इस तरीके से हम अपने स्टेप को एक एक करते हुए करेंगे। मैंने कहीं से भी वीडियो को स्किप नहीं किया है ताकि आपको प्रॉपर स्टेप दिखा पाऊँ। और इसीलिए वीडियो वैसे तो चार मिनट का है, कोई बड़ा नहीं है और hair cut बहुत ईजीली हो गया है। अगर आप चाहते हैं थोड़ा सा चेक करें तो इस तरीके से चेक करेंगे, कहीं से भी आपको बाल छोटे बड़े दिखाई देंगे तो उन्हें कट कर लेंगे। यानी आप इसमें नोचिंग भी देना चाहते हैं ना तो भी अलग से नोचिंग कर सकते हैं। ये देखिए मैं अब थोड़ी सी स्टेप इनको ऊपर की तरफ ले जाते हुए कर रही हूँ, हल्का सा मिक्सिंग कर रही हूँ बस। ये देखिए अगर आप इससे भी ऊपर स्टेप देना चाहते हैं तो आप 90 डिग्री पे जाकर भी इसको कट कर सकते हैं। पहले 45 पे कीजिएगा, उसके बाद 90 पे कीजिएगा, वो किसी वीडियो में आपको दिखा दूंगी।
ठीक है, अब हम फ्रंट की तरफ जाएंगे। फ्रंट का वीडियो शायद मैंने शूट नहीं किया है, देख लेते हैं, नहीं किया हुआ। ये देखिए यहाँ पर आपको स्टेप वाला लुक मिलता है। थोड़ा सा फ्रंट से इस तरीके से उठाएंगे, मैं इस साइड का दिखा देती हूँ, और इस तरीके से आप बालों को मिक्स करते हुए कट कर देंगे तो फ्रंट से भी आपका बहुत प्यारा सा लुक आएगा। और इनका फ्रंट में मैंने इतना किया है, अगर ये पोनी बनाती हैं तो भी ईजिली इनके पोनी में बाल आ जाएँ फ्रंट वाले, या क्लैच करते हैं, क्योंकि ये साइंस के टीचर है तो आपको पता है कई बार बोर हो जाते हैं हम अप-, अपने ओपन hair से भी, तो कई बार मन करता है थोड़ी सी पिन लगा ली जाए या छोटी सी पोनी कर ली जाए, तो उस तरीके का कर सकते हैं आप फ्रंट से थोड़ा लॉन्ग। और बैक में इनके स्टेप देखिएगा कितने अच्छा है, क्योंकि इनके कर्ली hair है। कर्ली hair में हमारा ये लुक आता है और आप हल्का सा ड्रायर करते हैं या ब्लो ड्रायर करते हैं तो बहुत ही प्यारा लुक आता है। और ये है इनके कटे हुए बाल, तो कर्ली है तो इसीलिए आपने देखा ऊपर स्टेप भी कितने अच्छे आ रहे हैं। चलिए मैं आपको लाइट सा ड्रायर करूंगी बिल्कुल, यानी सुखाऊंगी पहले बालों को, ताकि आपको सूखे हुए बालों में लुक पता चले। और आपको पता है मेरे चैनल पर गिव अवे चल रहा है naturencebeautyworld पे, आपको दोनों चैनल को सब्सक्राइब करना है, अपने फ्रेंड से सब्सक्राइब कराना है, फैमिली मेम्बर से सब्सक्राइब करना है, करवाना है, उसके स्क्रीनशॉट मुझे भेजने हैं। मेन यही है गिव अवे के रूल्स। और लाइक करना है, वीडियो में कमेंट करने हैं, तो आप मेरे गिव अवे विनर बन सकते हैं। ये देखिए कितना प्यारा ड्रायर के बाद लुक आया है। ऐसे स्टेप आप भी चाहते हैं, ऐसा hair cut करना चाहते हैं, ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। आपको मेरा वीडियो ज़रूर पसंद आएगा। पसंद आए तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। hair cut कैसा लगा मेरे क्लाइंट का मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और ये देखिए बहुत खुश थी मेरी क्लाइंट अपने hair cut को देखकर कि मेरी तो झंझट ही खत्म हो गया, ना मुझे पोनी करनी पड़ेगी और स्कूल में भी कैसे भी जा सकती हूँ। तो आप भी बताइएगा आपको कैसा लगा। मिलती है ऐसी एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू।